अस्सलाम वालेकुम। अफ्रीकन लिटरेचर में death and the king's horseman, इसको आज हम डिस्कस कर रहे हैं। That is by Wole Soyinka. ये जो वर्क है ये नाइजीरिया के एक रियल इंसिडेंट पे मबनी है जो कि कॉलोनियल टाइम्स के अंदर एक रियल इंसिडेंट पेश आया। तो बेसिकली एक Yoruba किंग, Yoruba वहाँ का एक एथनिक ग्रुप है, इनका अपना एक कल्चर, ट्रेडिशन, नॉर्म्स हैं, रिचुअल्स हैं जिनको ये फॉलो करना बहुत ज़रूरी समझते हैं। सो इन्हीं में से एक ritual था, जब एक किंग की death होती है, एक Yoruba किंग की, तो उसका horseman उसके साथ मरेगा, यानी वो सुसाइड करेगा। तो ऐसे ही इस इशू को यहाँ पे दिखाया गया। तो उसकी सुसाइड को कॉलोनियल अथॉरिटीज ने रोका। तो बेसिकली ये जो प्ले बाय अकिवांडे ओलुवोल सोयिंका, ये जो इन्होंने लिखा, ये खुद नाइजीरियन प्ले राइट हैं, नॉवलिस्ट हैं, पोइट हैं और एसेइस्ट हैं, जिन्होंने English लैंग्वेज को यूज़ किया अपने कल्चर को प्रेजेंट करने के लिए। लाइफ एंड death इसका एक मेजर थीम है, क्योंकि जब लाइफ और death के इसमें बहुत सारे कंपैरिजंस हैं कि इंसान के लिए ज़िंदगी क्यों ज़रूरी है, इंसान मौत को क्यों चूज़ करता है, किस तरह परेशानियों के दरमियान मौत जो है वो उसके लिए रिचुअली उसके लिए ज़रूरी हो जाती है। वुमेन एंड पावर यहाँ पे दिखाया गया कि ख़वातीन और उनका रोल और उनका इन्फ्लुएंस कैसा है, ब्यूटी कैसी है जो कि इंसान को for the time being अपने कुछ कामों को पेंडिंग करने में या उन, उन उस पर मजबूर कर देती है, इंसान बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस हो जाता है उस चीज़ से। Duty and collective responsibility, so यहाँ पे नॉर्म्स हैं तो उनको पूरा करना या रिचुअल्स को पूरा करने की ड्यूटी है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है, क्योंकि वो अगर एक नहीं पूरा करता तो वो दूसरा उसको पूरा करने की कोशिश करता है। ये मैं आपको एंड में बताऊंगा कि किस तरह दूसरा उसे पूरा करता है ताकि आपका सस्पेंस भी बरकरार रहे अगर आपने इसको पहले नहीं पढ़ा तो। कॉलोनियलिज्म या इंपीरियलिज्म ये एक बड़ा एविडेंट थीम है जो कि इसके अंदर बड़ा गवर्निंग लेवल पे हमें नजर आ रहा है नाइजीरिया के इन हालात के अंदर। सो ओवरऑल जो अफ्रीकन लिटरेचर है उसके हर वर्क में कॉलोनियलिज्म या इंपीरियलिज्म एक डोमिनेंट थीम के तौर पे मौजूद होता है। Characters देखें तो हमारे पास है Elesin. सो Elesin एक चीफ है और किंग का horseman है। आ, अब किंग के मरने के एक महीने बाद इसे मरना है, ये वहां का ritual है। सो Elesin अपने आप को प्रिपेयर करता है मरने के लिए, लेकिन वहां पे उसे पिलकिंग्स जो है उसकी वजह से उसकी जो death है वो एवर्ट हो जाती है। Elesin एक लाउड, विवेशियस और लस्टी मैन है जो कि लाइफ की प्लेजर्स को एंजॉय करता है और ये इसके अंदर हमें थोड़ी सी नजर आता है कि ये हेजिटेंट है मरने से। सो वो एक यंगर खातून से, एक खूबसूरत खातून से शादी का एक यानी ख्वाब देखता है। वो कहता है कि मैं इससे शादी करना चाहता हूँ, इससे पहले कोई मर जाऊं, और बाद में इन the end finally वो सुसाइड करता है, लेकिन क्यों करता है वो हम बाद में देखेंगे। सो पिलकिंग जो एक डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर है, कॉलोनियल ऑफिसर, जो कि इन्फोर्स कर रहा है English लॉ को, और ऐसे तमाम तर लॉज या नॉर्म्स को रोकने पे उसकी ड्यूटी है जो कि लोकल ट्रेडिशन और रिचुअल्स के हिसाब से इंटरफेयर करते हैं English लॉज के अंदर। सो, उसके अंदर प्रेजुडिस है या इंटॉलरेंस है नाइजीरियंस के हवाले से और काफ़ी हद तक वो लाइक इसको एक्सप्रेस भी करता है लाइक अपनी वाइफ जेन के सामने बाकी लोगों के सामने। अब वो लाइक लाइक स्टीरियोटिपिकल एक English कॉलोनियल ऑफिशियल हम इसे कह सकते हैं जो कि अपना एक रोल प्ले कर रहा है जिसमें एक इंपीरियलिस्टिक एटीट्यूड नजर आता है। जेन पिलकिंग्स ये उसकी वाइफ है, ये नईव है, इग्नोरेंट है। सो जेन जो है वो ज्यादा उसे लोग पसंद करते हैं as compare to her husband because वो नाइजीरियंस को समझने की कोशिश करती है। तो लेकिन ये कि वो प्रेजुडिसेस अपने मुल्क के उसके अंदर मौजूद हैं, लेकिन still she is a better character. वहां पे हमारे पास एक और कैरेक्टर है the Praise-Singer. So the Praise-Singer he sings for Elesin, जो कि लाइक जब चीफ जो है वो उसे एक पैसेज देता है दूसरी साइड पे जाने के लिए, उसके लिए रास्ता बनाता है, तो ये उसको प्रेज करता है, उसके लिए गाना गाता है। इयालोजा जो है ये like that is the mother of the market place, और यानी ये वहाँ की एक तरह से लोकल रूलर कह सकते हैं, लीडर कह सकते हैं। और वो बेसिकली Elesin उससे एक रिक्वेस्ट करता है और जिसको वो शुरू में नहीं मानना चाह रही होती, लेकिन बाद में उसे मान जाती है कि और बाद में वो बड़ा क्रिटिकल भी हो जाती है उसके हवाले से जब वो उसकी death नहीं होती, क्योंकि उसकी ये रिक्वेस्ट इसलिए मानती है कि इसने मर जाना है, लेकिन बाद में चूंकि वो बच जाता है तो वो बड़ा क्रिटिकली बिहेव करती है उसके हवाले से। तो ये हम देखेंगे क्यों, क्या रिक्वेस्ट है वो ऐसी। Then we have Oland. So Oland जो Elesin का बेटा है वो इंग्लैंड में एजुकेट एजुकेशन उसने हासिल की, लेकिन नाइजीरिया में आता है अपने बाप को बैरी करने के लिए, ये सारा सुन के कि उसके बाप को एक महीने बाद मार दिया जाएगा। सो वेस्टर्न कल्चर में एजुकेटेड है वो, लेकिन वो English जो वैल्यूज हैं वो उनमें बदला नहीं, और बल्कि वो अपने इन रिचुअल्स को एक्सेप्ट करता है और उसके बाप की रिस्पॉन्सिबिलिटी उसे लेनी पड़ती है, वो खुद उस चीज़ को अपने ऊपर नाफिज करता है। तो स्मार्ट है, रैशनल है, रिस्पेक्टफुल है। ब्राइट एक खातून है जिसको Elesin उसकी ब्यूटी की वजह से चूज करता है और मरने से पहले वो चाहता है कि वो इसके साथ रहे, फिजिकल रिलेशंस रखे, शादी करे और उसमें यह है कि वो उसका यानी कंसीव करे उसके चाइल्ड को भी। सो ये जो लड़की है वो म्यूट या पैसिव दिखाई गई, इसका इतना रोल नहीं है। Then we have the resident. So ये पिलकिंग्स का सुपीरियर है जो कि डिमांड करता है कि जो सिचुएशन को कंट्रोल किया जाए, जो Elesin की सुसाइड की सिचुएशन है। और प्रिंस है यहाँ पे, सो ये एक विजिटिंग डिग्नेटरी है जिसकी प्रेजेंस जो है वो और उसका आना पेल किंग को टेंशन में डाल देता है, क्योंकि उसके आने पे अगर इस तरह की सुसाइड हो जाए तो बड़ा एक बुरा इंप्रेशन पड़ेगा। तो उस प्रिंस को पुश करने के लिए, इंग्लिश प्रिंस को पुश करने के लिए वो इसकी सुसाइड को रुकवाता है। ये जो प्ले ओपन होता है Yoruba market में, सो वहां पे एक महीना गुजर चुका है और किंग की death हुई हुई है और इस टाइम पे जो Elesin Oba जो कि किंग का horseman है, उसे फॉलो करना है अपने master को afterlife में। और Yoruba tradition के मुताबिक किंग का डॉग, उसका horse और horseman, इन तीनों को मरना पड़ता है किंग के साथ, ताकि वो आ, उसके ट्रैवल में उसकी हेल्प कर सकें इन afterlife, ताकि उसके रास्ते में या universe के रास्ते में किंग को तकलीफ ना हो। सो ऑल्दो जो Elesin है वो strong और joyous man है, लेकिन वो अपनी ड्यूटी को फुलफिल करने पे तैयार है, रेडी है। और market में उसे मिलता है Praise-Singer, जिससे वो कुछ वर्ड्स एक्सचेंज करता है और वो Elesin के इस resolve पे से क्वेश्चनिंग करता है। सो Elesin उसे श्योरिटी दिलाता है कि वो उसे ritual को कंप्लीट करेगा, यानी मरेगा, वो सुसाइड करेगा। और एक ग्रुप आ जाता है विमेन का जो कि Elesin को ड्रेस करने लगे हैं उस सुसाइडल सेरेमनी के लिए। वो horseman के लिए गाने गाते हैं उसके प्रेज में और रिमार्क करते हैं कि कितना एक honorable बंदा वो है कि वो अपने किंग के लिए अपनी कुर्बानी दे रहा है। और Elesin relish कर रहा है इस अटेंशन को, बड़ा उसे अच्छा लग रहा है एक ये प्रोटोकॉल सारा के लोग उसकी कितनी तारीफें कर रहे हैं। अब horseman की अचानक नजर पड़ती है खूबसूरत खातून पे। सो ये अलोजा जो कि मदर है market की, उसे पूछता कि ये खातून कौन है, और अचानक उसके दिल में ख्वाहिश डेवलप होती है कि वो इस खातून से शादी करे, इसके साथ कंज्यूमेट करे, intimate relationship, physical relation बनाए इससे पहले कि वो मर जाए। सो women जो है basically she is betrothed to Aloja son, और वो इसलिए उसकी बात नहीं मानती। ये वो चीज़ है जो वो उससे चाहता है खातून से, लेकिन चूंकि वो उसके अपने बेटे के साथ उसकी एक तरह से एंगेजमेंट हुई हुई है तो वो इस चीज़ को नहीं मानना चाहती। लेकिन ये कि Elesin ने अभी जल्दी मर जाना है और उसने कम्युनिटी के गुड के लिए, उसके वेलफेयर के लिए अपनी जान दे रहा है। तो ये अलोजा जो है वो आ, कहती है कि उसको आ, यानी अपसेट करने से ritual जो है वो ख़राब हो सकता है, बेहतर है कि मैं इसकी बात मान लूँ। सो वो मान जाती है उसकी बात में, इससे ritual थोड़ा सा डिले हो जाता है, लेकिन उसको याद करा देती है कि ठीक है तुम ये कर लो, लेकिन तुमने अपना जो ड्यूटी है उसको पूरा करना है।
अब एक्शन शिफ्ट होता है डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर साइमन पेलकिंग के तरफ। सो साइमन और अपनी उसकी वाइफ जेन ये डांस कर रहे हैं और ये एक पार्टी के लिए ड्रेस्ड हैं और एम्यूजा जो कि एक Yoruba का पुलिस ऑफिसर है इंटरप्ट करता है उन्हें। सो एम्यूजा इन्फॉर्म करता है पेलकिंग को about Elesin's intention to die by suicide और पेलकिंग ये डिसाइड करता है कि ritual को रोका जाएगा। सो एम्यूजा को भेजता है कि अरेस्ट कर लिया जाए Elesin को और वो और उसकी वाइफ चले जाते हैं उस पार्टी में जिसके लिए वो तैयार हो रहे हैं। सो एम्यूजा की अटेम्प्ट होती है कि ritual को वो market में रोके, लेकिन ग्रुप ऑफ वुमेन उसके रास्ते में आ जाते हैं और उसका रास्ता रोक के उसे टीज करते हैं, उसके बाकी ऑफिसर्स को भगाते हैं वहां से, तो उसे वापस आना पड़ता है। और Elesin जो कि अब अपनी शादी कर चुका है और लव एक तरह से फिजिकल रिलेशंस कर चुका है, वो एक तरह से एक ट्रांस में आके डांस शुरू कर देता है वहां पे उस गैदरिंग में। दूसरी तरफ बॉल में एम्यूजा अगेन रिटर्न्स टू पेलकिंग्स और वो उसे बताता है कि ritual स्टिल चल रहा है और हम नहीं रोक पाए। सो so, इस रायट के हवाले से जो गेस्ट ऑफ ऑनर है the British Prince, अब वो टाउन में है और पेलकिंग फौरन market की तरफ खुद भागता है कि वो उसको रोके ताकि ये चीज जो है खराब ना करे उस बाकी तमाम तर एनवायरनमेंट को, या उसके आने से चीजें जो हैं वो खराब ना हो और हालात खराब ना हो बेसिकली। सो उसके जाने के बाद Elesin का बेटा ओलैंड वो आता है और वो जेन से बातें करना शुरू कर देता है। क्योंकि ये बाहर से पढ़ के आया है तो वो अच्छी है उसकी एजुकेशन, वो English लैंग्वेज जानता है। अब पेलकिंग जो है वो उसने ओलैंड को हेल्प किया था मेडिकल स्कूल में एडमिशन के लिए उसके फादर की विशेस के अगेंस्ट, और जब वो वापस आया तो उसने सुना जबकि Yoruba किंग की death हो चुकी है, तो उसे पता था कि उसके बाप को महीने बाद मरना है, तो उसके फ्यूनरल को अटेंड करने के लिए आया था। जेन बड़ी हॉरिफाइड होती है कि ओलैंड जो कितना काम है और अपने बाप की death को कितना एक कामली उसे एक्सेप्ट कर रहा है। खैर दोनों बात करते हैं Elesin की ड्यूटी के हवाले से और ओलैंड के जो एक्सपीरियंसेस हैं इंग्लैंड के उस हवाले से। अब ड्रम बीट बजती है market में और Orland is sure that this means his father is dead. So वो जेन को uh, उससे एक्सक्यूज करता है और जाने की तैयारी करता है वहां पे। खैर पेलकिंग आता है और वो uh, रोकता है ओलैंड को, और इससे पहले कि पेलकिंग एक्सप्लेन कर सके, Elesin he runs in handcuffed. So when he is here and he's uh, chained, he's uh, handcuffed, that means that ritual has been prevented or Elesin is still alive. So Orland जो है वो उससे एक तरह से उसकी बेइज्जती करता है अपने बाप की, उसे शर्म दिलाता है कि तुमने अपनी ड्यूटी पूरी नहीं की और तुमने यानी लेफ्ट ओवर्स खाने वाले हो तुम तुम यानी इतने काबिल ही नहीं थे, तुम्हारे अंदर इतनी वो एक मर्दानगी नहीं थी कि तुम उस ritual को पूरा कर सको। सो, यहाँ से हमें दिखाया गया कि उन लोगों के लिए, लोकल्स के लिए जो रिचुअल्स हैं वो रिलेशंस, लाइफ, इन सबसे ऊपर है। बहरहाल पेलकिंग Elesin को एक सेल में बंद कर देता है और उसकी निगरानी खुद करता है और ये भी चाहता है कि ये रात निकाल जाए ताकि ये टाइम ओवर हो जाए। अब Iyaloja comes and grudgingly जो है पेलकिंग अलाउ करता है उसे ताकि वो बात कर सके Elesin से। वो भी उसको डांटती है कि तुमने अपनी ड्यूटी फेल की और लाइक और ऊपर से तुमने शादी भी की और इसी वजह से तुम्हारी शादी होने दी कि तुम मर जाओगे, लेकिन तुम आ, पकड़े गए और तुम कुछ कर भी नहीं रहे हो। अब Elesin जो है वो ashamed है, बट he believes के आ, वो कर पाता इस ritual को पूरा अगर पिलकिंग ने इंटरप्ट ना किया होता। सो Iyaloja उसे बताती है कि उसने she has brought him a burden and a group of women enter with a large object swathed in cloth. So वो उसे क्या कहती है कि ये बॉडी जो है ये ओलैंड की है। सो, ये बर्डन है तुम्हारे सर पे हमेशा रहेगा। क्यों? क्योंकि उसने तुम्हारा बर्डन बर्दाश्त कर लिया, तुम्हारे बेटे ने, उसने सुसाइड कर ली क्योंकि तुमने मरना था, तुम ना मर सके। तो जो ऑर्डर है universe का, जो ritual है और जो ऑनर है फैमिली की, उसको बचाने के लिए तुम्हारे बेटे ने सुसाइड कर लिया। सो, इस साइट पे अपने बेटे को देख के Elesin जो है वो उन ही चेन से जिसमें बंधा होता है वो अपना गला दबा देता है। इससे पहले कि गार्ड्स उसको डिटेक्ट करें, देखें, वो अपने आप को उन्हीं चेन से घोंट के, गला घोंट के अपने आप को मार चुका होता है। सो ये जो प्ले है बेसिकली इसके अंदर इंपीरियलिस्टिक एटीट्यूड्स और वहाँ का कल्चर, नॉर्म्स, रिचुअल्स और रिचुअल्स के सामने फैमिली रिलेशंस, ये सब कुछ कितने मीनिंगफुल या मीनिंगलेस है, वो सारा कुछ हमें इस नॉवल में नजर आता है। सो it was sorry, इस प्ले में नजर आता है। तो बहुत खूबसूरत प्ले है जिसके अंदर हमें ये सारी की सारी नाइजीरियन कल्चर को क्लोजली देखते हैं, जिस तरह हम थिंग्स फॉल अपार्ट में देखते हैं ओकोनकोवा के कैरेक्टर से उस बांटा ट्राइब को। सो यहाँ पे हमें जो Yoruba ट्राइब और उनकी जो फीलिंग्स, उनके अंदाज, रहन सहन, रिचुअल्स, कस्टम्स, ये सब कुछ पता चलते हैं। So subscribe the channel and share with your loved ones. For annual system, ये हमारे पास इंपॉर्टेंट questions हैं, like what is the significance of the title Death and the King's Horseman, how does it relate to the central conflict of the play? So ये आप इस स्क्रीन को पॉज करके इन सारे questions को देख सकते हैं ताकि आप उन्हें फर्दर एड्रेस कर सकें। Some more questions are here जिनको आप uh, देख सकते हैं online. You can search them uh, using so many uh, artificial intelligence softwares which are available online, and uh, uh, like they are like very important as far as annual exam is concerned, where like in Punjab University, since this is in the syllabus, so these questions are going to help you. Thank you very much.